आज के इस क्लास में हम लोग द्विघात समीकरण के मूलों का हल निकालना सीखेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि द्विघात समीकरण क्या होता है। तो a x square plus b x plus c is equal to zero के रूप में रहने पर हम लोग कहते हैं कि ये द्विघात समीकरण है। द्विघात समीकरण इसलिए क्योंकि यहाँ सबसे बड़ा पावर दो है। सबसे बड़ा पावर दो रहने के कारण ही इसको हम लोग द्विघात समीकरण कहते हैं। अब एक्स स्क्वायर के साथ जो गुना में होता है उसको हम लोग ए कहते हैं, एक्स के साथ जो गुना में होता है उसको हम लोग बी कहते हैं, और सी यानी कांस्टेंट जिसके साथ एक्स और वाई कुछ भी गुना में नहीं होता है। अब यहाँ हम लोग द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करने के लिए एक फार्मूले को याद रखेंगे और उसी फार्मूले को फॉलो करते हुए हम लोग द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करेंगे। हम लोग का फार्मूला होगा, यदि b का मान पॉजिटिव है यानी b पॉजिटिव में है तो b और c दोनों का साइन चेंज होगा, और यदि b का साइन माइनस में है तो सिर्फ b चेंज होगा, यानी b का साइन चेंज होगा। अब इसको और भी अच्छी तरह से समझने के लिए हम लोग प्रश्न को जब सॉल्व करेंगे तो पूरी तरह से फॉर्मूला हम लोग को समझ में आ जाएगा। हम लोग का पहला प्रश्न है x square plus twenty x plus ninety six is equal to zero. अब यहाँ x के साथ बीस गुना में है इसलिए बीस हो गया b। नाइन्टी सिक्स के साथ x और y कुछ नहीं है तो नाइन्टी सिक्स हो गया c। अब यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि b का मान पॉजिटिव है। अब फार्मूला के अनुसार b जब पॉजिटिव होगा तो b और c दोनों का साइन चेंज होगा, जबकि c का साइन क्या है, पॉजिटिव। तो दोनों का साइन चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा निगेटिव और ये भी हो जाएगा निगेटिव। अब चूंकि दोनों साइन माइनस में है इसलिए 96 का ऐसा टुकड़ा करेंगे कि जोड़ने पर 20 आए, जोड़ने पर 20 आए। जब सेम साइन होगा यानी एक ही साइन होगा, चाहे वो प्लस हो या माइनस हो, दोनों एक ही साइन होगा, तो जोड़ने पर यहाँ जो अंक होगा वो आना चाहिए। तो 96 का ऐसा टुकड़ा करेंगे कि जोड़ने पर 20 आए, तो बारह आठ छियानवे यानी बारह और आठ को गुना करेंगे छियानवे आएगा, और बारह में आठ जोड़ेंगे तो बीस होगा। सबसे पहले हम लोग लिखते हैं बड़ा वाला अंक, उसके बाद छोटा वाला अंक। कि जब भी टुकड़ा करेंगे तो बड़े वाले अंक को ही पहले लिखेंगे। हम लोग का दो मूल प्राप्त हो गया, माइनस बारह और माइनस एट।
हम लोग का अगला प्रश्न है x square minus twenty x minus ninety six is equal to zero. यहाँ एक्स के साथ गुना में बीस है तो बीस हो गया बी का मान और नाइन्टी सिक्स हो गया सी का मान। यहाँ बी माइनस में है तो बी का मान जब भी माइनस में होगा तो सिर्फ बी का साइन ही चेंज होगा। तो बी का साइन चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, सी के साइन में कोई चेंजिंग नहीं होगा तो सी यहाँ माइनस का माइनस हो जाएगा। अब यहाँ प्लस और माइनस दो साइन आया है, जब भी दो साइन आएगा तो कांस्टेंट वाले संख्या का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि घटाने पर बी प्राप्त हो, यानी अब घटाने पर बीस आना चाहिए। तो घटाएंगे हम लोग चौबीस चौक छियानवे, यानी कि जब नाइन्टी सिक्स का गुणनखंड करेंगे तो चौबीस चौक छियानवे, चौबीस में चार से करेंगे छियानवे आ जाएगा और चौबीस में चार घटा देंगे तो बीस बचेगा। सबसे पहले बड़ा अंक लिखा जाता है, उसके बाद छोटा अंक। यहाँ हम लोग का दो मूल प्राप्त हो गया, plus twenty four minus four. हम लोग का अगला प्रश्न है x square minus nineteen x plus eighty four is equal to zero. अब यहाँ बी के जगह हम लोग का है नाइनटीन और सी के जगह है एट्टी फोर। बी का साइन माइनस में, जब भी बी का साइन माइनस में हो तो सिर्फ बी का साइन ही चेंज होगा, तो माइनस से ये हो जाएगा प्लस और सी का साइन जैसे था वैसे ही रहेगा, यानी प्लस का प्लस। यानी यहाँ दोनों साइन हम लोग को क्या मिला, प्लस में। जब भी दोनों साइन एक ही होगा तो यहाँ के कांस्टेंट संख्या का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि जोड़ने पर बी प्राप्त हो, यानी जोड़ने पर उन्नीस आना चाहिए। तो बारह गुने सात यानी चौरासी का गुणनखंड करेंगे तो बारह सत्ते चौरासी, चौरासी आएगा और बारह में सात जोड़ेंगे उन्नीस प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले लिखा जाएगा बड़ा अंक, उसके बाद छोटा अंक। यहाँ हम लोग को दो मूल प्राप्त हुआ, प्लस ट्वेल्व प्लस सेवन। और हम लोग का अगला प्रश्न है x square plus twenty five x minus eighty four is equal to zero. यहाँ बी के जगह ट्वेंटी फाइव है और सी के जगह एट्टी फोर, क्योंकि एक्स के साथ वाले अंक को ही बी कहा जाता है। यहाँ बी का साइन क्या है, पॉजिटिव। और बी का साइन जब पॉजिटिव यानी प्लस में होता है तो बी और सी दोनों चेंज होता है, क्योंकि ये फॉर्मूला में हम लोग पढ़ चुके थे। तो यहाँ हो जाएगा ये माइनस और ये माइनस हो जाएगा प्लस।
अब साइन का काम तो हो गया, यहाँ साइन दो साइन आया, माइनस में प्लस में। अब जब भी दो साइन होगा तो यहाँ के कांस्टेंट का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि घटाने पर बी प्राप्त हो, यानी घटाने पर 25 आना चाहिए। तो 84 का गुणनखंड करेंगे हम लोग तो 28 गुने तीन आएगा, यानी 28 में तीन सौ गुना करेंगे चौरासी आएगा, और 28 में तीन को घटा देंगे तो 25 बचेगा। सबसे पहले लिखा जाता है यहाँ बड़ा अंक, उसके बाद छोटा अंक, यानी यहाँ हम लोग का दो मूल प्राप्त हुआ, minus twenty eight plus three. अब हम लोग का अगला प्रश्न है x square minus seventeen x plus sixty is equal to zero. यहाँ बी के जगह सेवनटीन यानी सत्रह है और सी के जगह सिक्सटी है। बी का मान यहाँ निगेटिव, अब बी चूंकि माइनस में है तो बी का ही साइन चेंज होगा, सी का साइन चेंज नहीं होगा। तो इसका साइन चेंज करेंगे पॉजिटिव हो जाएगा और सी का साइन चेंज नहीं होगा तो प्लस का प्लस, क्योंकि पहले ही हम लोग पढ़ चुके हैं फॉर्मूला में कि बी पॉजिटिव रहने पर यानी बी के साथ जब प्लस होगा तो बी और सी दोनों का साइन चेंज होगा, और बी यदि माइनस में होगा तो सिर्फ बी का साइन चेंज होगा। तो यहाँ क्या है हम लोग का बी का साइन माइनस में है तो सिर्फ बी का ही साइन चेंज किए, प्लस हो गया और सी जैसे था वैसे ही लिखा गया। अब दोनों साइन एक ही है, प्लस प्लस है, इसका मतलब कि 60 का ऐसा गुणनखंड करना है कि जोड़ने पर क्या है सत्रह है। तो हम लोग देखेंगे बारह गुने पाँच यानी साठ का टुकड़ा गुणनखंड करेंगे तो बारह पच्चीस साठ और बारह में पाँच को जोड़ेंगे सत्रह आ जाएगा। सबसे पहले लिखा जाता है बड़ा अंक, उसके बाद छोटा अंक। यहाँ हम लोग का दो मूल प्राप्त हो गया, प्लस बारह और प्लस पाँच।